हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। और आज हम एक और आईपीओ का रिव्यू लाए हैं। आपको तो जैसे पता ही है कि ये जो महीना है दिसंबर का, इसमें बहुत सारे आईपीओ आए हैं और ये भी एक और लास्ट आईपीओ लग रहा है मुझे, अगर और कोई नहीं आया तो ये लास्ट आईपीओ लग रहा है। तो आइए जानते हैं जानते हैं इस नए आईपीओ के बारे में। तो कंपनी का नाम है Elin इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये जो कंपनी है अपना आईपीओ ला रही है, ऑफर फॉर सेल। और ये जो कंपनी थी वो इनकॉर्पोरेट हुई थी 1969 में। और ये जो अपना आईपीओ लाई है ये बहुत ही ज़्यादा फार बेटर आईपीओ है के फिनटेक से। के फिनटेक से बहुत अच्छा आईपीओ है। और जो कंपनी है ना उसको कम से कम 50 साल तो हो ही गए हैं। और ये देखिए, ये जो कंपनी है ये 1977 में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज ने स्टार्टेड करी थी प्लेयर, और फिर उसने मोटर बनाना चालू किया, एक्सपेंड करा, फिर उसने अपना बिजनेस, उसने एलईडी बनाना चालू, मैन्युफैक्चरिंग करनी चालू कर दी एलईडी की, और सब्सिक्वेंटली मैन्युफैक्चरिंग करी उसने। फिर उसके बाद फ्लैश लाइटिंग की 2007 में, और फिर 2019 में इट स्टार्टेड मैन्युफैक्चरिंग फैंस। और तो तुझ वो और ये कंपनी बनाती है लाइटिंग फैंस, किचन अप्लायंसेस, वो भी इंडिया में। और one of the largest fractional horse power motor बनाती है ये, जो कि आपकी कम बिजली लेती है, लो वोल्टेज पावर। और ये electric fans, mixer grinder, juicer, mixer, ये सब की मैन्युफैक्चरिंग करती है ये इस कंट्री में हमारी। और ये जो कंपनी है Elin इलेक्ट्रॉनिक, इस कंपनी के पास मोर देन 300 रेगुलर कस्टमर हैं। और इसकी तीन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, एक तो गाज़ियाबाद में है, यूपी गाज़ियाबाद में, एक हिमाचल प्रदेश में है और एक गोवा में है। और अब ये कंपनी अपना लॉन्च कर रही है आईपीओ, जो कि फ्रेश इशू है। और जो भी इस आईपीओ से मतलब मनी रेज होने वाली है फ्रेश इशू से, तो वो क्या क्या करेंगे, यहाँ देखिए इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है, वो डेट रिड्यूस करेंगे और एक्सपेंड करेंगे अपनी कैपेसिटी को, अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंड करेंगे। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो इस कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ है ना, वो 12.90 पर चल रहा है, और पीई रेशियो इसका चल रहा है 29.69 पे, और ईपीएस, ईपीएस चल रहा है इसका 8.76। तो इसकी बहुत ही रीजनेबल वैल्यूएशन है, फेयर वैल्यूएशन है। और जो इसके कॉम्पिटिटर हैं जैसे कि हो गया डिक्सन टेक्नो, एम्बर एंटरप्राइजेस, इन दोनों का पीए हाई चल रहा है। जैसे कि डिक्सन का चल रहा है 144 का पी और एम्बर एंटरप्राइजेस का चल रहा है 185 का पी, और इस इन दोनों कंपनी का पी बहुत हाई चल रहा है इसके कंपैरेटिव में।
Elin का तो चल रहा है बहुत ही फेयर पी जो कि ट्वेंटी नाइन है तो इसलिए फेयर फेयर वैल्यूएशन होने वाली है। तो आइए इसकी कुछ स्ट्रेंथ की बात कर लेते हैं, कंपनी के पास अपनी क्या क्या स्ट्रेंथ है। तो ये largest, one of the largest manufacturing manufacture है फ्रैक्शनल हॉर्स पावर मोटर का, जिसका मार्केट शेयर बारह परसेंट है। और ये key play in one of the key player in LED lighting, ये जो एलईडी लाइटिंग है या फ्लैश लाइटिंग, इन सब में भी ये की प्लेयर है, वो भी सात परसेंट के मार्केट शेयर के साथ। और ये small appliances vertical with SME, इसमें भी इसका बहुत अच्छा मार्केट शेयर है दस परसेंट का। और has a mark customer base including Eveready, ये जो इसके देखो, ये इसके बहुत बड़े बड़े कस्टमर हैं, आपने इन सबके नाम सुने होंगे। देखिए एवरीडे, फिलिप्स बहुत ही ज़्यादा इसकी लाइट, एलईडी लाइटिंग इसकी बहुत ज़्यादा बिकती है। हैवेल्स इसकी भी एलईडी लाइट, फैंस, हैवेल्स के फ़ैन आते हैं, ये सब बहुत अच्छे बिकते हैं। और बोस का भी, तो बहुत अच्छे अच्छे इसके जो जाइंट प्लेयर हैं ना इंडस्ट्री में, उन वो इसके क्लाइंट हैं। और देखिए expected to grow at a C G R of thirty percent, बीस कस्टमर it has been ग्यारह कस्टमर ओवर दस साल से और सोलह कस्टमर पिछले पाँच साल से। तो ये तो इसकी स्ट्रेंथ हो गई। अब इसकी कुछ वीकनेस देखते हैं। अब देखिए इसके रिस्क में क्या क्या था। अब जो इसका रेवेन्यू जो बनता है वो जो टॉप फाइव कस्टमर है ना इसके, उसी से सिक्सटी थ्री परसेंट इसका रेवेन्यू बनता है। अब मान लो वो वो पाँच कस्टमर इसके चले गए तो इसका मोटा मोटा सिक्सटी थ्री परसेंट तो इसका यूँ ही चला जाएगा एक बार में ही। तो ये एक कंसर्न है। और अभी पिछले टाइम में कुछ पिछले साल वाल में जो इसकी प्रोफेट प्रोफेबिलिटी प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो है वो कम रहा है। और जो पैट मार्जिन, आरओसी वो सब भी कम ही रहे हैं, थ्री पॉइंट फाइव और seven point five three respectively. और इसके जो कॉम्पिटिटर हैं वो बहुत अच्छे अच्छे, जैसे कि मैराथन, डिक्सन, मदरसन सुमी, ये इसके कॉम्पिटिटर। तो ये सब थोड़े बहुत इसके ये रिस्क थे, कंपनी के रिस्क एंड थ्रेट्स थे। तो अब देखते हैं इस कंपनी के क्विकली, अब हम जल्दी से देख लेंगे इस कंपनी के फाइनेंशियल। तो 2020, 2021 और 2022 का यहाँ डेटा दे रखा है कंपनी की तरफ से अपस्टॉक्स पर, आप खुद भी जाके ये चेक कर सकते हैं। तो रेवेन्यू, रेवेन्यू देखेगा सात सौ पिचासी, आठ सौ बासठ, एक हज़ार तिरानवे करोड़ रुपए।
ये देखिए सेवन एट फिर सीधा बाईस में तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिया इसने रेवेन्यू में। रेवेन्यू तो देखो कांस्टेंट बढ़ रहा है हर ईयर में, लेकिन नेट प्रॉफिट भी देख लेते हैं। यहाँ देखिए twenty seven point four crore, thirty four crore, thirty nine, जो कि मुझे लग रहा है ये पचास तक भी जा सकता है। अभी फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने में तीन महीने हैं, तो मुझे लग रहा है ये भी अच्छी ग्रोथ देगा। थर्टी नाइन से नहीं, ये कम से कम पचास तक ये बार शायद फोर्टी फाइव टू फिफ्टी के बीच में दे देगा इस बार दो हज़ार बाईस में। ये प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट पैंतालीस से पचास करोड़ के बीच में आएगा इसका, आप देख लेना वरना तो। तो फाइनेंशियल्स तो अच्छे दिखा रहा है। और अब देख लेते हैं थोड़े कि ये आईपीओ कब आने वाला है। तो ये जो कंपनी है इसका जो इशू ये जो ला रही है पाँच रुपये पर शेयर फेस वैल्यू, इसकी जो फेस वैल्यू है वो फाइव रुपये पर शेयर, और जो आईपीओ का इशू साइज़ है वो फोर सेवेंटी फाइव करोड़ है, और प्राइस बैंड है यहाँ का two thirty four to two forty seven rupee. अब ये जो कंपनी थी स्टैब्लिश आपको पता ही है नाइनटीन एटी टू में हुई थी, प्राइवेट कंपनी है। तो ये कब 20 दिसंबर से इसका आईपीओ की ओपनिंग डेट स्टार्ट है और 22 को दिसंबर मतलब 22 दिसंबर को इसकी क्लोजिंग डेट है। Elin electronic IPO allotment status दिखाया जाएगा 27 दिसंबर को, और आपके demate account में जो शेयर्स क्रेडिट होंगे वो उनतीस को होंगे। और ये जो लिस्टिंग होगी आपकी इस शेयर की वो होगी आईपीओ की लिस्टिंग होगी 30 दिसंबर को, और एक लॉट में आपके 60 शेयर आएंगे जो कि बीएसई एनएसई दोनों पर लिस्ट होंगे। और गाइस इसमें एक और कंसर्न है जो मैं बताना भूल गया था, मुझे अभी पता लगा था कि ये जो प्रमोटर होल्डिंग है ना, इसमें प्रमोटर होल्ड प्रमोटर ने अपने जो 50% मतलब उसके शेयर थे 50%, तो उसने अब 35% के आसपास अपने शेयर कर लिए हैं, मतलब बाकी 15% भेजे। तो अगर प्रमोटर इसको कम कर रहा है तो शायद हो सकता है कि कंपनी में कुछ दिक्कत हो, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी सारी वैल्यूएशन और कंपनी भी अच्छी है, आगे ग्रोथ है, तो आप बताइए। और लेकिन हाँ, अगर मैं इसमें फाइनली अप्लाई करूँगा तो रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करूँगा, और क्योंकि इतना फंड मेरे पे भी नहीं है।
और इसका जीएमपी आजकल तो ये तीस रुपये पे चल रहा है। परसों इसका जीएमपी ओपन हुआ था तीस रुपये है, आज भी तीस रुपये है। तो जब मार्केट में जब ये ओपनिंग होगी इसकी बीस तारीख को, तो सेकंड डे यानी कि बीस को खुलेगा और इक्कीस को, इक्कीस पे जो सब्सक्रिप्शन आएगा उसके हिसाब से मैं इक्कीस या बाईस तारीख को अप्लाई करूँगा अपने मैं। अगर ये अच्छा देगा तभी अप्लाई करूँगा, अगर सब्सक्रिप्शन अच्छा आएगा तभी अप्लाई करूँगा और सोचूंगा। तो thank you guys. अगर आपको बीस में अप्लाई करना चाहते हैं तो कमेंट में लिखिएगा कि आप भी अप्लाई करना चाह रहे हैं। और अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं और demate account ही नहीं है तो मैं अपस्टॉक्स।